हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel पे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में यहाँ पर हम जानने वाले हैं बूम प्रॉक्सी एप्लीकेशन के बारे में। यह एप्लीकेशन क्या है, आप इस एप्लीकेशन को कैसे यूज कर सकते हैं, आप इस एप्लीकेशन की मदद से नेटवर्क फास्ट कैसे कर पाएंगे, तो सारी जानकारी आपको इसी वीडियो में मिलने वाली है। जैसा कि आप देख सकते हैं लिखा हुआ है app to enhance your network security, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर इस एप्लीकेशन को करते हैं ओपन। सिंपली हम ओपन पर टाइप कर देते हैं तो आपको नेक्स्ट कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिल जाता है। आप देख सकते हैं बूम यहाँ पर लिखा हुआ है, चेकिंग फ़ोन नेट आप देख सकते हैं और आप बेस्ट सर्वर देख सकते हैं। सिंपली आपको इस प्रकार से भी इंटरफेस देखने को मिल जाता है। आप देख सकते हैं टैप टू कनेक्ट, इस पर टाइप करके आप वीपीएन को आसानी से कनेक्ट कर सकते हैं। तो सिंपली हम इस पर टाइप कर देते हैं। टाइप करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर परमिशन मांगेगा, आपको ऑलवेज अलाउ कर देना होगा। ऑलवेज अलाउ कर देते हैं तो आप देख सकते हैं चेकिंग, हमारा अभी चेकिंग हो रहा है। आपको यहाँ पर थोड़ा देर वेट भी कर लेना होगा, तो हम यहाँ पर थोड़ा देर वेट कर लेते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं लगभग आधा लोडिंग हो चुका है और आप यहाँ पर इस प्रकार से देख सकते हैं लोडिंग हो रहा है। तो आपको इस प्रकार से देखने को मिल जाता है। आप देख सकते हैं कनेक्ट, और आपको यहाँ पर रिमेनिंग टाइम भी देखने को मिल जाता है। इस प्रकार से आप यहाँ पर वीपीएन को आसानी से कनेक्ट भी कर सकते हैं। और यहाँ से हम बैक जाते हैं तो आपको इस प्रकार से देखने को मिलता है। और यदि आप वीपीएन को डिस्कनेक्ट करना चाहते हैं तो आपको स्टॉप वाले ऑप्शन पर टाइप कर देना होगा। तो सिंपली हम इस पर टाइप कर देते हैं तो आप देख सकते हैं डिस्कनेक्टिंग, हमारा वीपीएन यहाँ पर डिस्कनेक्टिंग हो रहा है। आपको वेट कर लेना होगा, हम वेट कर लेते हैं। तो आप यहाँ पर लोकेशन देख सकते हैं और अपलोड डाटा डाउनलोड देख सकते हैं और यहाँ पर वीपीएन डिस्कनेक्ट भी हो चुका है। सिंपली आप देख सकते हैं लोकेशन इस पर टाइप कर देते हैं तो आप देख सकते हैं वीडियो एंड म्यूजिक देख सकते हैं, यहाँ से आप कनेक्ट कर सकते हैं। और आपको यहाँ पर अलग-अलग सर्वर भी देखने को मिल जाता है। यह सब जो सर्वर है एक स्मार्ट सर्वर है, आप यहाँ से सर्वर भी कनेक्ट कर सकते हैं। और इसी के साथ आप ऊपर देख सकते हैं थ्री लाइन का ऑप्शन, इस पर टाइप करते हैं। ऐप्स प्रॉक्सी इसमें देखने को मिल जाता है, फीडबैक देख सकते हैं, like us, tell your friends देख सकते हैं, एफएक्यू देख सकते हैं, अबाउट देख सकते हैं। इस प्रकार से आपको देखने को मिल जाता है। तो इस प्रकार से आप इस एप्लीकेशन का यूज कर सकते हैं।